हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग बायो सेवर्ट्स लॉ की एप्लीकेशंस देखेंगे जिसमें will calculate magnetic field due to a wire of finite length. Suppose we have a wire A B, जैसा आप फिगर में देख सकते हैं, carrying a current I and there is a point P at a distance A from B such that angle A B P equal to, मैं यहाँ पर 90 डिग्री कंसीडर करके चल रहा हूँ। A B P equal to 90 degree, इसका मतलब ये हुआ कि पॉइंट पी एक एंड के पास है और perpendicular distance from that end B is A. Length of the wire is also known to us, लेकिन length of the wire direct ना देकर बल्कि हमें एंगल दिया हो गया है, एंगल अल्फा बन रहा है B A P S, you can see B A P angle is alpha. तो अगर हम चाहें तो ए और अल्फा की टर्म्स में वायर की लेंथ लिख सकते हैं। ये हमने एंगल अल्फा की टर्म्स में इसलिए लिया है बिकॉज फॉर्मूले हम जितने भी डिराइव करेंगे वो सब अल्फा की टर्म्स में ही डिराइव करेंगे। वही ईजी रहता है याद करना और उसको अप्लाई करना भी ईजी रहता है। वायर की लेंथ की टर्म में याद नहीं रखेंगे बल्कि एंगल अल्फा की टर्म्स में ही याद रखेंगे। तो देखिए, हमारे को बायो सेवर्ट लॉ में बताया गया था कि स्मॉल एलिमेंट की वजह से जो magnetic field होता है वो हमें पता होता है। तो ऐसे केस में हम अप्लाई करेंगे बायो सेवर्ट लॉ, बिकॉज छोटे एलिमेंट की वजह से हमें पता होता है, और हम अप्लाई करेंगे बायो सेवर्ट लॉ के अलावा सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। सुपरपोजिशन प्रिंसिपल का मतलब यह है कि अगर एक एलिमेंट की वजह से पता है तो हम एडिशन से बहुत सारे एलिमेंट का magnetic field का एडिशन करके नेट magnetic field कैलकुलेट कर सकते हैं किसी एक पॉइंट पर। सो लेट्स डू दिस। ये मान लेते हैं कि सपोज यहाँ से वाई डिस्टेंस पर there is a small element of length dy such that this current carrying element become I dy. इसकी वजह से किसी पॉइंट पर हमें इसको ओरिजिन मानना होता है। पॉइंट पी के इसके रेस्पेक्ट में पोजीशन वेक्टर सपोज आर है, आर इज द डिस्टेंस और पोजीशन वेक्टर आर से डिनोट कर सकते हैं। और ये मान लेते हैं कि यहाँ पर इस आइडियल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच का जो एंगल है, this angle is suppose theta. आपको पता है दो वेक्टर्स के बीच का एंगल देखने के लिए उनको टेल मिलाते हुए बना देते हैं और टेल मिला के बना के उनके बीच का एंगल देख लेते हैं। इस छोटे एलिमेंट के लिए हम कैलकुलेशन कर रहे हैं जो कि मैंने यहाँ पर डार्क कर दिया है। इस छोटे एलिमेंट की कैलकुलेशन करेंगे और फिर हर एक के लिए ऐड कर देंगे। यहाँ पर जो magnetic field की डायरेक्शन होगी वो डायरेक्शन देखेंगे तो आइडियल वेक्टर और R vector, ideal cross R, आपको पता है ideal cross R, cross product से अगर देखेंगे राइट हैंड फिंगर्स को कर्ल करके तो थंब की डायरेक्शन आपको क्रॉस प्रोडक्ट से magnetic field की डायरेक्शन देगी, तो क्या होगा, अंदर की तरफ होगा। तो magnetic field at P due to all elements is same, that is inwards. तो ऐसे केस में because her element की वजह से Magnetic field की डायरेक्शन सेम है, इसलिए हमें इसके कंपोनेंट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है और हम डायरेक्ट सुपरपोजिशन अप्लाई करके इंटीग्रेशन करके Magnetic field की कैलकुलेशन कर सकते हैं। अगर इस पॉइंट पर Magnetic field same direction में नहीं होता हर एलिमेंट की वजह से, तो फिर हमें अलग-अलग कंपोनेंट्स लेकर इंटीग्रेट करना पड़ता। यहाँ पर हमें वैसी ज़रूरत क्यों नहीं पड़ रही है? Because her element की वजह से Magnetic field की डायरेक्शन सेम है। तो डी बी अगर हम बायो सावर्ट लॉ लगाएँ तो this comes out to be mu naught by four pi I D Y sine theta divided by R square. अब ऐसे केस में हमको एक ही यहाँ पर अननोन रखना है, that is theta. तो हम हर चीज़ थीटा की टर्म्स में लिखना चाहते हैं। थीटा की लिमिट अगर हम लगाना चाहेंगे कहाँ से कहाँ तक चेंज हो रही है, तो बी पर अगर आप देखें तो बी पर जो स्मॉल एलिमेंट होता I D L और आर वेक्टर के बीच का एंगल 90 डिग्री होता, और ए पर अगर आप देखते तो I D L vector और आर वेक्टर के बीच का एंगल पाई माइनस अल्फा होता। टेल मिलाते हुए बनाना है दोनों वेक्टर्स को, तो थीटा की जो लिमिट है वो 90 से लेकर पाई माइनस अल्फा तक वेरी करेगी। तो ये दोनों चीज़ें हमें पता लग गई। अब हमें यहाँ पर केवल एक अननोन रखना है थीटा, तो वाई को भी हम थीटा की टर्म्स में लिखेंगे और आर को भी थीटा की टर्म्स में लिखेंगे। आई तो कांस्टेंट है ही, वाई वेरी कर रहा है और आर वेरी कर रहा है, तो वाई और आर वेरी कर रहे हैं तो वाई और आर दोनों वेरिएबल्स को थीटा की टर्म्स में लिख देंगे, सो that ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन थीटा की टर्म्स में आ जाएगा और फिर थीटा की लिमिट लगाकर इस पॉइंट पर Magnetic field कैलकुलेट करेंगे। ज़रा ध्यान दीजिए, वही मैं करने वाला हूँ। अगर मैं यहाँ पर एक ट्रायंगल कंसीडर कर लूँ, यहाँ से लेकर बी पी और ये वाला जो पॉइंट है, अगर आप इस एंगल को कंसीडर करेंगे I D L I D Y के पास, तो ये एंगल कितना होगा, पाई माइनस थीटा। तो आप ये लिख सकते हैं यहाँ से कि tan pi minus theta equal to A divided by Y. इससे हमारे पास वाई आ जाएगा इन टर्म्स ऑफ थीटा और उसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो डी वाई आ जाएगा इन टर्म्स ऑफ थीटा। तो वही हम करने वाले हैं। Y is equal to tan pi minus theta आपको पता है माइनस टेन थीटा होता है, तो ये माइनस ए कॉट थीटा आ जाएगा। और अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d y equal to minus a cot theta का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, माइनस कॉसेक स्क्वायर थीटा, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और this comes out to be cosec square theta and d theta. तो आपके पास डी वाई आ गया in terms of d theta.
अब आपके पास रह गया आर। आर को लगाने के लिए हम लोग साइन पाई माइनस थीटा लिख लेते हैं इसी ट्राइंगल में, ऊपर वाले ट्राइंगल में जो हमने कंसीडर किया था। साइन पाई माइनस थीटा की वैल्यू कितनी आ जाती है बच्चों, ए डिवाइडेड बाई are. इससे आर आपके पास इन टर्म्स ऑफ थीटा आ जाता है ए कॉसेक थीटा। तो आप देख सकते हैं इक्वेशन 1, 2, 3 और 4 में थीटा की लिमिट हमें पता लग गई, d y in terms of theta पता लग गया, R in terms of theta पता लग गया। Putting all values in equation 1 हमारे को जो रिजल्ट मिलेगा वो क्या मिलेगा, डी बी का integration equal to integration of mu naught by four pi into I D Y की जगह पर हम क्या पुट करने वाले हैं, A cosec square theta d theta, A cosec square theta d theta into एक साइन थीटा ऑलरेडी वहां पर है, divided by R square that is A square cosec square theta. इसकी लिमिट कहाँ से कहाँ तक लग जाएगी थीटा की, 90 टू पाई माइनस अल्फा बच्चों, 90 टू पाई माइनस अल्फा, ये आपके पास नेट Magnetic Field आ जाता है। आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं कॉसेक स्क्वायर थीटा से कॉसेक स्क्वायर थीटा कैंसिल हो जाएगा, ए से एक ए कैंसिल हो जाएगा, तो बी बहुत सिंपल सा एक एक्सप्रेशन बन जाएगा, mu naught divide by four pi, ये कांस्टेंट है इसको मैं बाहर ले लेता हूँ, I divided by A constant आएगा इसको भी मैं बाहर ले लेता हूँ। इंटीग्रेशन के अंदर केवल आपका बचेगा 90 to pi minus alpha into sine theta d theta. Sine theta का इंटीग्रेशन माइनस कॉस थीटा होता है, ये आपको पता ही है। तो अगर हम इसको लिखेंगे minus mu naught by four pi I divided by A, minus हमने इधर ले लिया, into cos theta is cos pi minus alpha minus cos 90, cos 90 is 0, cos pi minus alpha is minus cos alpha, तो B comes out to be mu naught by four pi I by A cos alpha. ये आपके पास एक सिंपल सा फॉर्मूला बन जाता है Magnetic Field का। तो ध्यान रखिएगा, अगर wire के एक एंड से एंगल अल्फा गिवन है पॉइंट पी का, दूसरा एंगल पे हमने 90 डिग्री लिया है, तो ये वाला फॉर्मूला एप्लीकेबल होगा यहाँ पर। और जनरली हम लोग फॉर्मूला ये ध्यान रखेंगे कि अगर ये पी पॉइंट से ही परपेंडिकुलर से एंगल दे दे Magnetic Field का, if this angle is given, suppose this angle is suppose beta is given, तो बीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, beta will be equal to pi by two minus alpha. यहाँ पर अल्फा की वैल्यू निकालेंगे तो अल्फा की क्या, क्या पुट कर सकते हैं, अल्फा इक्वल टू यहाँ पर कितना हो गया, pi by two minus beta हो गया। तो अगर alpha equal to pi by two minus beta put कर देंगे तो बी की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी, mu naught by four pi I divided by A sine alpha. Cos pi by two minus alpha comes out to be sine alpha. तो आपको ध्यान रखना है कि एंगल जो है वो अगर परपेंडिकुलर वाली लाइन से गिवन है wire के एंड का तो तो वैसे केस में हम साइन अल्फा यूज़ कर लेंगे, और अदरवाइज अगर वो एक एंड से गिवन है तो कॉस अल्फा यूज़ कर लेंगे। हम आगे आने वाले लेक्चर्स में ये साइन अल्फा वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर इस केस में अब हमको कैलकुलेट करना हो magnetic field, इसकी एप्लीकेशंस देखनी हो छोटी-छोटी, तो अगर मेरे को बोल दिया जाए सपोज कि wire कुछ इस तरीके से होता कि पॉइंट पी से जो परपेंडिकुलर हम ड्रॉ करें, ये पॉइंट पी से अगर हम इससे परपेंडिकुलर डालें तो ये 90 डिग्री एंगल ना बन के बल्कि कुछ और एंगल इस तरीके से बन रहा है अल्फा एंड बीटा। तो मैं क्या करता, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर देता, one and two, A B and C, तो ए बी वन हो जाता और बी सी टू हो जाता, और मैं ए बी और बी सी दोनों का magnetic field नेट ऐड कर देता पी पॉइंट पर, that is equal to B due to A B plus B due to B C, और ये कितना आ जाता mu naught by four pi I divided by A, A जहाँ पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस है और आई इसमें करंट फ्लो हो रहा है, into sine alpha plus sine beta. तो अगर perpendicular from P is lying on A B, तो उस केस में आप दो पार्ट में डिवाइड करके सुपरपोजिशन से दोनों का एडिशन कर दीजिए, ये magnetic field आ जाएगा। ऐसा भी हो सकता था आपके पास कि wire जो है वो कम लेंथ का होता और पॉइंट पी से जो आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करते वो इस wire पे लाई नहीं कर रहा है, ए बी इसमें करंट आई फ्लो हो रहा है और हमें पी पॉइंट पर magnetic field कैलकुलेट करना होता, तो ऐसे केस में भी हम क्या करते, इस wire को एक्सटेंड कर देते सी तक और magnetic field at P, ये magnetic field at P due to A कितना B C minus magnetic field at P due to A C हो जाता। बी सी वाले wire में से ए सी वाले wire का magnetic field माइनस कर देते तो नेट magnetic field आ जाता। और ये आपको पता अगर हमें ये एंगल्स गिवन होंगे, suppose this angle is alpha and this whole angle is suppose beta, तो magnetic field कितना आ जाता है यहाँ पर mu naught by four pi I divide by A sine beta minus sine alpha. तो फॉर्मूला आपको एक ही ध्यान रखना है, एक ही फॉर्मूला मैं आपको याद रखने के लिए बोल रहा हूँ, और उस एक फॉर्मूले से आप सुपर पोजिशन लगाकर हर केस में magnetic field की कैलकुलेशन कर सकते हैं। अगर पॉइंट पी से परपेंडिकुलर wire पर लाई कर रहा है तो दो wire का एडिशन कर दीजिए, अगर पॉइंट पी से परपेंडिकुलर wire पर लाई नहीं कर रहा है तो wire को एक्सटेंड कर लीजिए और दो wire का सब्ट्रैक्शन करके नेट magnetic field कैलकुलेट कर लीजिए। अगर लॉन्ग wire गिवन है बच्चों, लॉन्ग wire का मतलब होता है इन्फाइनाइटली लॉन्ग wire, उसको हम जनरली लॉन्ग wire भी बोल देते हैं। तो अगर इन्फाइनाइटली लॉन्ग wire गिवन है तो ऐसे केस में पॉइंट पी से अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं और ये ए डिस्टेंस पर है, तो इस केस में जो दोनों एंगल्स होंगे अल्फा और बीटा, ये अल्फा और बीटा दोनों tending to pi by two हो जाएँगे। और अगर अल्फा बीटा दोनों पाई बाई टू हो जाएँगे तो अल्फा बीटा की वैल्यू अगर पाई बाई टू पुट कर दी जाए तो बी इस केस में mu naught by two pi I divide by A sine alpha plus sine beta का मतलब sine pi by two plus sine pi by two, mu naught by four pi, sorry I by A sine pi by two plus sine by two pi by two, तो this comes out to be mu naught by two pi I by A. ये आपका लॉन्ग वायर की वजह से Magnetic Field हो जाएगा। इसी तरीके से अगर सेमी इनफाइनाइट वायर होता है, सेमी इनफाइनाइट वायर का मतलब होता है कि इसका हाफ कर दीजिए, दो सेमी इनफाइनाइट वायर मिलके एक लॉन्ग वायर बन जाएगा। तो अगर आपके पास एक सेमी इनफाइनाइट वायर है which is going up to infinity और इसका एक एंड जो है वो हमारे पास डिफाइंड है, उसका डिस्टेंस अगर यहाँ से ए है तो ये क्या होगा इस केस में, ये बाकी दोनों दो सेमी इनफाइनाइट वायर को मिलाकर एक लॉन्ग वायर बनाया जा सकता है। तो इस केस में जो Magnetic Field होगा वो इसका हाफ हो जाएगा, mu naught by four pi I divided by A. तो मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आपको एक लॉन्ग वायर, अगर आपको एक फॉर्मूला पता है केवल, तो उस सारे के सारे उस एक फॉर्मूले की हेल्प से, इस फॉर्मूले की हेल्प से आप सुपरपोजिशन से बाकी किसी भी केस में Magnetic Field कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग सर्कुलर आर्क की वजह से Magnetic Field और आर्क प्लस वायर को मिलाकर कुछ जो प्रॉब्लम्स बन सकती हैं उनके बारे में बात करेंगे। ठीक है, हैव ए गुड डे।